Good morning to all of you. मैं Vivek Kumar Singh, Chanakya College of Education, Bettiah, Bihar से। आज हम लोग डीएलएड सेकेंड ईयर में S-9 से विज्ञान की आदर्श पाठचर्या के मानदंड NCF 2005 के अनुसार क्या-क्या हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। विज्ञान की आदर्श पाठचर्या के मानदंड NCF 2005 के अनुसार विज्ञान की अच्छी शिक्षा वही है, विज्ञान की अच्छी शिक्षा वही है जो विद्यार्थी के प्रति, जीवन के प्रति, विज्ञान के प्रति ईमानदार हो। विज्ञान की अच्छी शिक्षा क्या है? विज्ञान की अच्छी शिक्षा वही है, विज्ञान की अच्छी शिक्षा वही है जो विद्यार्थी के प्रति, जीवन के प्रति और विज्ञान के प्रति क्या हो, ईमानदार हो। इस तरह का दृष्टिकोण विज्ञान पाठचर्या के, इस तरह का जो दृष्टिकोण होता है वह विज्ञान पाठचर्या के कुछ मूलभूत मानदंडों की ओर अग्रसर करता है। इस प्रकार के जो, इस प्रकार के जो दृष्टिकोण होता है वो विज्ञान पाठचर्या के कुछ मूलभूत मानदंडों की ओर अग्रसर करता है, जो कि नीचे दिए गए हैं वो इस प्रकार हैं। संज्ञानात्मक वैधता, संज्ञानात्मक वैधता, संज्ञानात्मक वैधता यह मांग करती है कि, संज्ञानात्मक वैधता यह मांग करती है कि पाठचर्या की विषय वस्तु, प्रक्रिया, भाषा और शिक्षण, पाठचर्या की विषय वस्तु, प्रक्रिया, भाषा और शिक्षण संबंधी कार्यकलाप बच्चों की उम्र के उपयुक्त हों और उसकी समझ की बाहर की चीज़ न हो। जो उसकी पाठचर्या हो, उसकी विषय वस्तु, प्रक्रिया, भाषा या शिक्षण संबंधी जो भी क्रियाकलाप हैं वो बच्चों की उम्र के अनुसार उपयुक्त हों और उसकी समझ की बाहर की चीज़ कुछ भी उसमें न हो। दूसरा है हमारा विषय वस्तु वैधता। विषय वस्तु वैधता क्या है? विषय वस्तु वैधता यह मांग करती है कि, विषय वस्तु वैधता जो है यह मांग करती है कि पाठचर्या उपयुक्त व वैज्ञानिक स्तर पर, विषय वस्तु वैधता यह मांग करती है कि पाठचर्या जो है वो उपयुक्त व वैज्ञानिक स्तर पर सही विषय वस्तु को प्रस्तुत करे, सही विषय वस्तु को प्रस्तुत करे। यूं तो बच्चे की समझ के स्तर के अनुसार, यूं तो जो है बच्चे की समझ के स्तर के अनुसार विषय वस्तु को सहज और सरल रूप में रख, रखना जरूरी होता, हो जाता है।
विषय वस्तु वैधता को हम इस प्रकार समझ, यह विषय वस्तु वैधता हमारी यह मांग करती है, जो पाठचर्या हमारी होती है वह उपयुक्त उपयुक्त हो और जो वैज्ञानिक स्तर पर सही हो और विषय वस्तु को प्रस्तुत करे, जो वैज्ञानिक स्तर पर उपयुक्त और विषय सही विषय वस्तु को प्रस्तुत करे। यूँ तो बच्चे की समझ के स्तर के अनुसार विषय वस्तु को सहज और सरल रूप में रखना जरूरी हो जाता है, लेकिन इस प्रक्रिया में, लेकिन जो है इस प्रक्रिया में यह ध्यान रखने की ज़रूरत है कि, लेकिन इस प्रक्रिया में यह ध्यान रखने की ज़रूरत है कि कुछ कहने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इस प्रक्रिया में किस चीज़ का ध्यान हम रखते हैं, इस प्रक्रिया में हम ध्यान रखते हैं कि कुछ कहने की कोशिश की जा रही है वह अर्थहीन व विरूपित होकर न रह जाए। जो भी कहने की कोशिश की जा रही हो वह अर्थहीन और विरूपित होकर न रह जाए। तीसरा पॉइंट हमारा इसमें है प्रक्रिया वैधता। प्रक्रिया वैधता मांग यह मांग करती है कि प्रक्रिया वैधता यह मांग करती है कि पाठचर्या विद्यार्थी को वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करने के प्रक्रिया वैधता मांग करती है कि पाठचर्या जो है विद्यार्थी को वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करने के तरीकों और उन तक पहुँचने की प्रक्रिया को सिखाए। क्या करे? प्रक्रिया वैधता हमारी यह मांग करती है कि जो पाठचर्या है हमारी वो विद्यार्थी को वैज्ञानिक ज्ञान वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करने के जो तरीके होते हैं उनको और उन तक पहुँचने की जो प्रक्रिया होती है उसको सिखाए। और बच्चे की सहजता और जो है बच्चे की सहजता, जिज्ञासा और रचनात्मकता को पोषित करे। और क्या करे? पहली पहली चीज़ तो यह करे और पाठचर्या विद्यार्थी को जो है वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करने के तरीकों और उन तक पहुँचने की प्रक्रिया को सिखाए और बच्चे की सहजता, जिज्ञासा और रचना, रचनात्मकता को पोषित करे। और क्या करे? रचनात्मकता को पोषित करे। प्रक्रिया वैधता एक महत्वपूर्ण मापदंड है। प्रक्रिया वैधता जो है एक महत्वपूर्ण मापदंड है, क्योंकि यह विद्यार्थी को विज्ञान कैसे सीखा जाए, क्योंकि यह विद्यार्थी को विज्ञान कैसे सीखा जाए यह सिखाने में मदद करती है। प्रक्रिया वैधता क्या करती है? प्रक्रिया वैधता एक महत्वपूर्ण मापदंड है, क्योंकि यह विद्यार्थी को विज्ञान को हमें कैसे सीखना है या कैसे सीखा जाए यह सिखाने में मदद करती है। उसके बाद हमारा है ऐतिहासिक वैधता। ऐतिहासिक वैधता क्या है? ऐतिहासिक वैधता यह मांग करती है कि ऐतिहासिक वैधता ऐतिहासिक वैधता यह मांग करती है कि विज्ञान पाठचर्या में ऐतिहासिक बोध की जगह, ऐतिहासिक वैधता यह मांग करती है कि विज्ञान पाठचर्या में ऐतिहासिक बोध की बोध को जो है जगह दी जाए।
विज्ञान पाठचर्या जो है उसमें जो है ऐतिहासिक बोध को भी जगह दी जाए, ताकि विद्यार्थी समझ सकें कि, इससे विद्यार्थी समझ सकें कि विज्ञान की अवधारणाएँ जो हैं वो समय के साथ कैसे विकसित हुई। जब ऐतिहासिक बोध को जगह दे दी जाएगी उसमें तो विद्यार्थी उसको समझ सकेंगे कि विज्ञान की अवधारणाएँ समय के साथ कैसे विकसित हुई हैं। यह विद्यार्थी को, यह विद्यार्थी को समझने में मदद करेगी। यह जो है विद्यार्थी को समझने में मदद करेगी कि विज्ञान एक सामाजिक उद्यम है। यह विद्यार्थी को समझने में मदद करेगी कि विज्ञान जो है एक सामाजिक उद्यम है और किस प्रकार विज्ञान का विकास और जो है किस प्रकार विज्ञान का विकास जो है सामाजिक कारकों से प्रभावित होता है। उससे क्या पता चलेगा? विज्ञान का विकास जो है किस प्रकार सामाजिक कारकों से भी प्रभावित होता है। उसके बाद हमारा है, उसके बाद हमारा है पर्यावरण वैधता। पर्यावरण वैधता में क्या है? पर्यावरण वैधता यह मांग करती है कि, पर्यावरण वैधता जो है यह मांग करती है कि विज्ञान को विद्यार्थी के व्यापक परिवेश, विज्ञान को जो है विद्यार्थी के व्यापक परिवेश से स्थानीय और वैश्विक के संदर्भ में रखकर सिखाया जाए। क्या किया जाए? पर्यावरण वैधता हमारी यह मांग करती है कि जो विज्ञान को जो है विद्यार्थी के व्यापक परिवेश और स्थानीय और वैश्विक के संदर्भ में रखकर सिखाया जाए, ताकि विद्यार्थी को जो है विद्यार्थी विज्ञान प्रौद्योगिकी और समाज के बीच, ताकि विद्यार्थी जो है विज्ञान प्रौद्योगिकी और समाज के बीच जटिल संबंधों को समझ सके। क्या कर सके विद्यार्थी? इससे विद्यार्थी जो है विज्ञान की प्रौद्योगिकी और समाज के बीच में जो जटिल संबंध है उसको समझ सकें। और रोजगार की दुनिया में टिकने के लिए, और जो है रोजगार की दुनिया में टिकने के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल प्राप्त कर सकें। और क्या कर सके हो? रोजगार की दुनिया में टिकने के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल प्राप्त कर सकने में सक्षम हो सकें। इसके बाद हमारा है नैतिक वैधता। नैतिक वैधता क्या है? नैतिक वैधता यह मांग करती है कि, नैतिक वैधता जो है यह मांग करती है कि पाठचर्या ईमानदारी, वस्तुनिष्ठता, सहयोग आदि जैसे मूल्यों का संवर्धन करे। नैतिक वैधता हमारी यह मांग करती है, नैतिक वैधता हमारी यह मांग करती है कि पाठचर्या ईमानदारी से, वस्तुनिष्ठता, सहयोग आदि जैसे मूल्यों का जो है संवर्धन करे और भय, पूर्वाग्रह एवं अंधविश्वास से मुक्त मानस तैयार करने में सहायक हो। नैतिक वैधता हमारी किन किन चीज़ों की मांग करती है? नैतिक वैधता यह मांग करती है कि पाठचर्या, ईमानदारी, वस्तुनिष्ठता, सहयोग आदि जैसे मूल्यों, आदि जैसे मूल्यों का संवर्धन करे और भय, पूर्वाग्रह एवं अंधविश्वास से मुक्त मानस तैयार करने में सहायक हो।
साथ ही साथ ही जो है विद्यार्थी में जीवन व पर्यावरण, विद्यार्थी में जो है जीवन व पर्यावरण के संरक्षण के प्रति चेतना पैदा करे। क्या करे? साथ ही विद्यार्थी को जीवन व पर्यावरण के संरक्षण के प्रति जो चेतना होती है उसको पैदा करे। Thank you. अब हम लोग अगले लेक्चर में अपने अगले टॉपिक के बारे में अध्ययन करेंगे।